कि अगाइज लोकुम बाइक पर माँ चैनल मैं हुआ कांग्शा आज की वीडियो में बात करने वाली हूँ ये ट्रेस में का शैंपू और कंडीशनर के बार में तो अभी कुछ दुनों से बाहर थी तो मैं बहुत जादा मेरा पानी चेंज हो रहा था जिसके कारण क्या हुआ कि मेरे बाल बहुत जादा रॉफ होका है तो मैंने सोचा मुझे कैसा शैंपू यूज करना चाहिए जो प्रोफेशनल रेंज होती है वो मुझे यूज करना चाहिए क्योंकि मेरे बाल काफी डैमेज होती है और मैं शैंपू भी काफी चेंज करती हूँ क्योंकि रिव्यू बालों को स्मूध बनाता है जो की सबसे बड़ी रिक्वाइडमेंट थी मेरे बालों की तो मैंने इसको कुछ दो उसे तफ यूज किया इसने में इसने में इसे बालों पर कैसा काम किया कैसे रिजल्ट्स मिले यह साथी बात आश के उपरेंगे अगर आप भी जाना चाहते है यह शैंपू कंडिशनल के बारे में तो एस वीडियो का एंटल जरूर दिखी है और फॉर पहले बात करते हैं यह शैंपू की तो यह जो शैंपू है यह करीटेन आर्गन और वाईल से मिलके बना हुआ है जो की बालों को श्मूद बनाता है शाइनी बनाता है इसका जो केर इसके साथ ही बालो को manageable बनाएगा आपके बाल बहुँ जादा shiny लगेंगे smooth लगेंगे इसको use कने के बाद या जो भी जी चीरोस में बना हुआ है उसकी लिस्ट में आपको दे दूगी आपको देदे दूगी आ कीशने किन की बना हुआ है इसके price की बात करूं तो यह 130 रुप आपने स्केल्प पर पूरी लेंट पर अच्छे से मसाज कीजिए और इसको वाश कर दीजिए ये बहुत अच्छे से आपके बालों को बनाएगा फ्रिस परी बनाएगा काफी मैंचबल आपके बाल इसको यूज करने के बार लगेंगे अब आपके एक चैम्पू को साथ एक यूज करते हो तो यह बहुत अच्छे से काम करता है यह भी केरेटन स्मूथ केरेटन और आर्गन वाइल से मिलके बना हुआ है जो कि बालों को बहुत अच्छे से कंडिशनिंग करता है बालों में मॉश्यर को लॉक करता है जिससे आपके बालों और ज्यादा मैनेश्में बनते हैं, शाइनी लगते हैं, स्मूध लगते हैं, और इसको चैंपू करने के बाद जब बालों से पानी आपने काल लीजिए इसके बाद इसको 10-15 मिनिट तक बालों पर लगा के रखें, याद रखें कि कंडिशनर को कभी भी अपने स्कैल पर नहीं लगाना चाहिए, सिर् और 10-15 मिनिट तक रहने दीजिए, फिर वाश कर लीजिए, इसको लगाने बाद आपको बहुत ज़्यादा अच्छे रिजल्स मिलेंगे, यह भी चैंची आपको मैं दे दोंगे, वहां से आप देख सकते हैं, यह 190 एमिल का पैक है, और इसकी प्राइस काज करने, 220 रुपी जो भी एक्चुल प्राइस होगी, वह आपको स्क्रीन पर दिख जाएगी, यह जो कंडिशनर है, यह क्लेम करता है, कि आपके बालों में जो भी मॉश्यर उसको लॉक करके रखेगा, आपके बालों वह फ्रिस्ट्री बनाएगा, बहुत अच्छे से मैनेज करके रखेगा, यह जो शेम्पू कंडिशनर है, यह आप जो भी treatment करवाते हों, उसके बाल भी यूज कर सकते हो, जैसे आपने keratin treatment कर आया है, straightening कर आई है, rebonding कर आई है, इसके बाद भी आप इसको यूज कर सकते हो, यह बहुत अच्छे results देगा, इसके साथ ही आपने colour औरा करवाया हुआ तब याप इसको यूज़ कर सकते हैं अच्छा ये जो शेंपू है ये आपके बालों को फ्रिस्प्री बनाता है जो भी ड्राइनस हो जाती है बालों में उसको कम करता है बालों को आपके बालों को कोई भी हाम नहीं पहुंचाएगा पर अगर आप natural shampoo जाते हो, chemical free shampoo जाते हो और conditional चाहते हो तो यह product आप के लिए नहीं है, इसमें यह सारी चीजिया यूज की गई है, नहीं इसमें कहीं मैंशन की गई है, यह सारी चीजिया इसमें कहीं भी mention नहीं की गई है, पर बालों के बहुत अजय से काम करता है, और बालों क तो सच में आप इसको जब यूज करेंगे तो आपको तीन-चार वाश में ही डिफेंस नजर आने लगेंगे, आपको आचके वीडियो आपको पसंद आया होगा, पसंद आया है तो जल्दी से लाइक, सब्सक्राइब, शेर कर दीचे और यह हो, अब में नमें नेक्स वीड